आईपीएस हसमुख पटेल का फर्जी अकाउंट किसने बनाया? किसी खास का फर्जी अकाउंट बनाने का दंडात्मक कार्यवाही का क्या है नियम? देखते हैं खास रिपोर्ट अंदर की बात में।
आईपीएस हसमुख पटेल के नाम से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Facebook पर फर्जी अकाउंट बनाने वालों के खिलाफ अपराध दर्ज किया गया है। गुजरात में पेपर लीक की घटनाओं के बीच सुव्यवस्थित परीक्षा आयोजित कर सरकार के लिए संकट मोचक बने हसमुख पटेल सोशल मीडिया खासकर Twitter पर सक्रिय हैं। Twitter पर उनकी फैन फॉलोइंग भी काफी ज्यादा है, लेकिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Facebook पर किसी ने फर्जी अकाउंट बना लिया, जिसके खिलाफ शिकायत दर्ज की गई है। अब आपको बता दें कि IT act के तहत कुछ ऐसी धाराएं हैं जिनके तहत ऐसा कृत्य करने वालों के खिलाफ अपराध दर्ज किया जाता है। IT अधिनियम की धारा छियासठ सी के तहत पासवर्ड, डिजिटल हस्ताक्षर, बायोमेट्रिक फिंगरप्रिंट या किसी अन्य व्यक्ति की पहचान का प्रतिरूपण करना और IT अधिनियम की धारा छियासठ डी के तहत कंप्यूटर संसाधन का उपयोग करके लोगों को धोखा देना तीन साल की कैद या जुर्माना से दंडनीय है। दोष सिद्धि पर एक लाख रुपए तक दंडात्मक अपराध की सजा हो सकती है। इस बात की जानकारी खुद हसमुख पटेल ने दी। उन्होंने एक्स पर लिखा कि कल उस व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज किया गया जिसने मेरा फर्जी Facebook अकाउंट शुरू किया था। यदि मेरे नाम से कोई फर्जी खाता खोलकर कोई गतिविधि देखी जाए तो कृपया मुझे तुरंत सूचित करे। Bureau report, GSTV.
Gujarat Congress के क्षेत्रीय प्रभारी मुकुल वासनिक ने एक बड़ा दावा किया। कहा, हम राज्य में खोई हुई राजनीतिक जगह फिर से हासिल करेंगे। और क्या किया वासनिक ने बड़ा ऐलान, देखते स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
गुजरात कांग्रेस के क्षेत्रीय प्रभारी मुकुल वासनिक दो दिवसीय गुजरात दौरे पर पहुंचे हैं। वह कांग्रेस कोर कमेटी की बैठक में शामिल होंगे। अहमदाबाद आने के बाद मुकुल वासनिक ने कहा, कांग्रेस के अगले दिन के कार्यक्रम तय होंगे। हम गुजरात में खोई हुई राजनीतिक जगह फिर से हासिल करेंगे। समय समय पर संगठन में आवश्यक परिवर्तन किए जाएंगे। गुजरात में कांग्रेस आक्रामक ढंग से लड़ेगी। मुकुल वासनिक ने छह राज्यों में विधानसभा उपचुनाव के नतीजों पर बयान देते हुए कहा कि उपचुनाव के नतीजे गठबंधन की शुरुआत मात्र है। इंडिया अलायंस ने लोगों में विश्वास पैदा किया है। इंडिया अलायंस भविष्य में भी अच्छे परिणाम देगा। राज्यसभा सांसद वासनिक गुजरात कांग्रेस को कुर्सी पर बिठाने की सबसे बड़ी चुनौती है। विधानसभा चुनाव में करारी हार के बाद रघु शर्मा को गुजरात प्रभारी पद से हटा दिया गया था। तब से गुजरात कांग्रेस में प्रभारी का पद खाली था। केंद्र में बड़ा नाम रखने वाले मुकुल वासनिक अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के महासचिव है और पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं। देखना होगा कि 2014 में 2019 में सभी 26 सीटें हारने वाले कांग्रेस के लिए वासनिक कितने भाग्यशाली साबित होते हैं। Bureau report, GSTV.
भारत और पाकिस्तान के बीच कोलंबो में मैच खेला जाएगा। इस मुकाबले में टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में बदलाव हो सकता है। पाकिस्तान के साथ मैच के लिए भारत की प्लेइंग 11 में होगा बदलाव। घातक गेंदबाज की हो सकती है एंट्री। देखते हैं स्पोर्ट्स रिपोर्ट अंदर की बात में।
भारत और पाकिस्तान के बीच मैच खेला जाएगा। कोलंबो में खेले जाने वाले इस मैच के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में बदलाव हो सकता है। तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह की प्लेइंग 11 में वापसी हो सकती है। भारत अक्षर पटेल को भी मौका दे सकता है। दरअसल बुमराह की वाइफ संजना गणेशन ने हाल ही में बच्चे को जन्म दिया है। इस वजह से बुमराह भारत लौटे थे। वे भारत नेपाल मैच में नहीं खेल पाए। बुमराह टीम इंडिया के अहम गेंदबाज हैं। वे एशिया कप 2023 में भारत पाकिस्तान के पहले मैच में खेले थे, लेकिन वह मैच बारिश की वजह से पूरा नहीं हो सका था। बुमराह की वापसी के साथ ही टीम इंडिया की प्लेइंग 11 में और बदलाव हो सकते हैं। टीम इंडिया अक्षर पटेल को प्लेइंग 11 में शामिल कर सकती है। अक्षर अच्छी बॉलिंग के साथ बैटिंग भी कर लेते हैं। अगर अक्षर पटेल को प्लेइंग 11 में जगह मिली तो शार्दुल ठाकुर को आराम दिया जा सकता है। पाकिस्तान के खिलाफ बुमराह और मोहम्मद सिराज भारत के बॉलिंग अटैक का अहम हिस्सा हो सकते हैं। Bureau report, GSTV.
पाकिस्तानी तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी एशिया कप के बाद एक बार फिर से शादी कर सकते हैं। उनका निकाह पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी की बेटी से हो चुका है। कब करेंगे दूसरी दफा निकाह पाकिस्तानी क्रिकेटर शाहिद अफरीदी? कौन है वो खुश नसीब लड़की? देखते हैं यह खास रिपोर्ट में।
एशिया कप 2023 के बाद पाकिस्तान के स्टार तेज गेंदबाज शाहीन अफरीदी एक बार फिर शादी करने के लिए तैयार हैं। शाहीन पाकिस्तान क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान शाहिद अफरीदी की बेटी अंसा से शादी कर चुके हैं, पर अब एक बार फिर वो अंसा से शादी करेंगे। रिपोर्ट्स की माने तो शाहीन अफरीदी के एशिया कप फाइनल के ठीक दो दिन बाद यानी 19 सितंबर को दोबारा शादी करेंगे। बात दरअसल ऐसी है कि शाहीन अफरीदी की पहली शादी में सिर्फ करीबी रिश्तेदार और दोस्त ही शामिल हुए थे। हालांकि शादी में पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम और उप कप्तान शादाब खान जैसे खिलाड़ी भी दिखाई दिए थे। अब दूसरी बार में शाहीन और अंशा अच्छी तरह से अपनी शादी का जश्न मनाना चाहते हैं। रिपोर्ट्स की माने तो 19 सितंबर को शाहीन की बारात सेरेमनी होगी और फिर 21 सितंबर को रिसेप्शन होगा। इससे पहले शाहीन और अंशा ने इसी साल फरवरी में निकाह किया था। बता दें कि ग्रुप स्टेज में खेला गया भारत पाक का मुकाबला बारिश के चलते रद्द हो गया था। वहीं सुपर फोर में भी दोनों के बीच खेले जाने वाले मैच में बारिश का साया मंडरा रहा है, जिसे देखते हुए एशियन क्रिकेट काउंसिल ने रिजर्व डे रखा। ब्यूरो रिपोर्ट जी।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण का वित्तीय संस्थानों को निर्देश, अपने कस्टमर से जरूर ले नॉमिनी का नाम। क्या है चौंकाने वाले खुलासे, देखते हैं खास रिपोर्ट में।
वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन ने बैंक और दूसरे वित्तीय संस्थानों से ये सुनिश्चित करने को कहा है उनके कस्टमर्स नॉमिनी या उत्तराधिकारी का नाम अवश्य घोषित करें। रिजर्व बैंक की एनुअल रिपोर्ट की माने तो वित्त वर्ष 2021-22 तक बैंक में बिना दावे वाली रकम यानी अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स अड़तालीस हजार दो सौ बासठ करोड़ रुपए पर जा पहुंची है। वहीं सभी वित्तीय संस्थानों में बगैर दावे वाले रकम का वैल्यू एक लाख करोड़ रुपए पार हो चुका है। वित्त मंत्री ने ग्लोबल फिनटेक फेस्ट को संबोधित करते हुए कहा, मैं चाहती हूं कि banking system, mutual fund, stock market समेत सभी फाइनेंशियल इकोसिस्टम इस बात का ध्यान रखे कि जब वो कस्टमर के पैसे से डील कर रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन को भविष्य के बारे में भी सोचे और ये उन्हें सुनिश्चित करना चाहिए उनके कस्टमर्स नॉमिनी का नाम और पता उपलब्ध कराए, आम लोग अनक्लेम्ड डिपॉजिट का पता लगा सके। इसके लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने उद्गम नाम से सेंट्रलाइज्ड वेब पोर्टल लॉन्च किया है, जिस पर जाकर कोई भी व्यक्ति बैंक में अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स का पता लगा सकता है। Bureau report, GSTV.